Hello everyone, welcome back to my channel. आज का वीडियो है differencebetweenadverboftime and adverb of frequency. ठीक है, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको डिफरेंस बताया था adverb of frequency and adverb of degree के बीच में। आइए जानते हैं टाइम और फ्रीक्वेंसी के बीच का डिफरेंस। यहाँ पर एग्जाम्पल्स में मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, वन बाय वन उन्हें देख लेते हैं। पहला सेंटेंस है I have told you twice, मैंने तुम्हें दो बार बताया। ठीक है, यहाँ पर बताने की क्रिया हो रही है। इसके बाद दूसरा सेंटेंस she seldom laugh, वह कभी-कभी हंसती है। तीसरा sentence they frequently comes unprepared, वे अक्सर बिना तैयारी के आते हैं। अब इन तीनों ही सेंटेंसेस का डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री स्पेसिफिक वर्ड्स लिखे हुए हैं, जैसे ट्वाइस, सेल्डम, फ्रिक्वेंटली। ये तीनों ही वर्ड्स इनको देखकर हम कैसे पता करेंगे कि ये Adverb of time को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या फिर Adverb of frequency को। आइए पता करते हैं। पहला सेंटेंस ध्यान से देखिए, I have told you twice, मैंने तुम्हें दो बार बताया। अब आपको यह पता करने के लिए कि इसमें Adverb of time की बात हो रही है या फिर Adverb of frequency की इस पर्टिकुलर वर्ड ट्वाइस से, तो इसके लिए आपको करना यह है कि दो बार क्वेश्चन पुट अप करना है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से होंगे, मैंने तुम्हें कब बताया। क्या इसका आंसर आपको मिल रहा है? जी नहीं, इसका आंसर तो नहीं मिल रहा है। लेकिन यदि मैं पूछती हूँ कि मैंने तुम्हें कितनी बार बताया, तो अगर आप सेंटेंस को देखें तो हमें आंसर मिल रहा है, मैंने तुम्हें दो बार बताया। I have told you twice, twice means दो बार। इसका मतलब है कि ट्वाइस यहाँ पर Adverb of frequency होगा, क्योंकि अगर यहाँ पर व्हेन से पूछा गया क्वेश्चन का आंसर मिल जाता तो ट्वाइस यहाँ पर Adverb of time होता, लेकिन हमें आंसर नहीं मिला, इसीलिए ट्वाइस यहाँ पर Adverb of frequency होगा। फ्रीक्वेंसी का मतलब आवृत्ति, बारंबारता, यानी जब किसी सेंटेंस में किसी क्रिया के बार-बार होने की बात होती है, यानी कि उसकी आवृत्ति की बात होती है, तो वहाँ पर particular word Adverb of frequency कहलाता है। इसी तरह से सेकेंड सेंटेंस में she seldom laugh, वह कभी-कभी हंसती है। अब सेल्डम यहाँ पर एक स्पेसिफिक वर्ड है, इसे ही हमें आइडेंटिफाई करना है। तो इसमें अगर हम क्वेश्चन पुट अप करें कि वह कब हंसती है, तो कब के लिए यहाँ पर कोई आंसर नहीं है, ठीक है, क्योंकि कब के लिए हमें टाइमिंग बतानी होगी। लेकिन अगर हम ये क्वेश्चन पूछें कि वह कितनी बार हंसती है, तो इसका आंसर आ जाएगा वह कभी-कभी हंसती है। ठीक है, तो सेल्डम यहाँ पर Adverb of frequency होगा, जो इस सेंटेंस में उस लड़की के द्वारा हंसने की जो क्रिया हो रही है उसकी आवृत्ति के बारे में बता रहा है।
तीसरा sentence, they frequently comes unprepared, वे अक्सर बिना तैयारी के आते हैं। यहाँ पर फ्रिक्वेंटली वर्ड आप देख पा रहे हैं रेड कलर में, स्पेसिफिक वर्ड है। हमें आइडेंटिफाई करना है कि ये Adverb of Time है या फिर Adverb of Frequency। तो इसके लिए भी हम यहाँ पर टू क्वेश्चंस पुट अप करेंगे। अगर हम पूछें कि वे कब बिना तैयारी के आते हैं तो इसका आंसर मिलेगा जी नहीं, बिल्कुल नहीं मिलेगा। लेकिन अगर हम पूछते हैं कि वे कितनी बार बिना तैयारी के आते हैं तो हमें आंसर मिल जाएगा। हम मोस्ट प्रोबेबली यही कहेंगे कि वे अक्सर ही बिना तैयारी के आते हैं, यानी कि फ्रिक्वेंटली। तो फ्रिक्वेंटली भी यहाँ पर Adverb of Frequency कहलाएगा, क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्वेंटली इस पर्टिकुलर वर्ड से क्रिया के कितनी बार होने की बात की जा रही है। I hope दोस्तों यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। तो इस प्रकार once, twice, every day, often, again, always, frequently, sometimes, rarely, never, etcetera, ये सारे के सारे जो वर्ड्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये Adverb of Frequency है। But why? Because these words indicate how often an action is performed, so they are called adverb of frequency. ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये सारे के सारे वर्ड्स इंडिकेट करते हैं कि कोई भी क्रिया जो परफॉर्म की गई है, कोई भी कार्य एक्शन जो परफॉर्म किया गया है वह कितनी बार हुआ है। ठीक है, इसीलिए ये सारे वर्ड्स आपके Adverb of Frequency कहलाएंगे। आइए अब जानते हैं Adverb of Time किसे कहा जाता है, ठीक है, ताकि हम दोनों के बीच में डिफरेंस अच्छे से समझ पाएँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल्स में कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, आइए नज़र डालते हैं उन सेंटेंसेस पर। सेंटेंसेस आपके सामने हैं। पहला sentence, I hurt my knee yesterday, कल मेरे घुटने में चोट लग गई। दूसरा sentence, I have an office meeting today, आज मेरी एक ऑफिस मीटिंग है। तीसरा sentence, we shall now begin to work, अब हम काम करना शुरू करेंगे। चौथा sentence, I have heard this before, मैंने यह पहले भी सुना है। ठीक है, ये सारे सेंटेंसेस हैं। अब इन सेंटेंसेस में आपको ग्रीन कलर के स्पेसिफिक कुछ वर्ड्स दिखाई दे रहे होंगे, जो कि हैं यस्टरडे यानी बीता हुआ कल, टुडे आज का दिन, नाउ अब, बिफोर पहले। तो चलिए समझते हैं कि इन पर्टिकुलर वर्ड्स को हम कैसे पहचानेंगे, ये Adverb of Frequency है या फिर Adverb of Time. तो इसके लिए सबसे पहले हम पहला सेंटेंस देखेंगे, I hurt my knee yesterday, कल मेरे घुटने में चोट लग गई। अब इस सेंटेंस में घुटने में चोट लगने की क्रिया हो रही है। ठीक है, अगर हम क्वेश्चन पुटअप करते हैं कि मेरे घुटने में चोट कितनी बार लगी, तो क्या इसका आंसर आ रहा है? जी नहीं, इसका आंसर तो नहीं आ रहा है। लेकिन अगर मैं पूछती हूँ कि मेरे घुटने में चोट कब लगी, तो इसका आंसर आ जाएगा, मेरे घुटने में चोट कल लगी, कल मेरे घुटने में चोट लग गई।
तो इसका मतलब ये है कि यस्टरडे ये पर्टिकुलर वर्ड यहाँ पर Adverb of Time को रिप्रेजेंट करेगा। अब देखते हैं दूसरा sentence, I have an office meeting today. आज मेरी एक ऑफिस मीटिंग है। अब अगर यहाँ पर हम क्वेश्चन पुटअप करते हैं कि मेरी ऑफिस की मीटिंग कितनी बार है, तो ये कुछ अटपटा सा लग रहा है, यहाँ पर इसका आंसर तो हमें नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर हम क्वेश्चन पुटअप करते हैं कि मेरी ऑफिस की मीटिंग कब है, तो इसका आंसर आ जाएगा आज, यानी कि टुडे। दैट मीन्स टुडे यहाँ पर Adverb of Time कहलाएगा। तीसरा sentence, we shall now begin to work. अब हम काम करना शुरू करेंगे। अगेन फिर से यहाँ पर क्वेश्चन पुटअप करते हैं, हम काम करना कितनी बार शुरू करेंगे? क्या इसका आंसर आ रहा है? जी नहीं, इसका आंसर तो नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर हम पूछते हैं कि हम काम करना कब शुरू करेंगे, तो इसका आंसर आ जाएगा। इसका आंसर है हम काम करना अब शुरू करेंगे, यानी अब हम काम करना शुरू करेंगे। दैट मीन्स नाउ यहाँ पर Adverb of Time को ही रिप्रेजेंट करेगा। चौथा sentence, I have heard this before. मैंने यह पहले भी सुना है। अब फिर से हम यहाँ पर क्वेश्चन पुटअप करते हैं कि मैंने यह कितनी बार सुना है, तो क्या इसका आंसर आ रहा है? जी नहीं, बिल्कुल भी इर्रेलेवेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर हम यह पूछते हैं कि मैंने यह कब सुना है, तो इसका आंसर मिल जाएगा मैंने यह पहले भी सुना है। दैट मीन्स बिफोर, ये जो पर्टिकुलर वर्ड है ये यहाँ पर Adverb of Time को ही रिप्रेजेंट करेगा। तो इस प्रकार now, later, already, since, before, late, ago, soon, yesterday, today, tomorrow, day after tomorrow, day before yesterday, tonight, last week, immediately etcetera, ये सारे के सारे वर्ड्स जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये Adverb of Time को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि these words indicate when an action takes place. They answer the question when, so they are called the adverb of time. क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं ये हमें बताते हैं कि कोई कार्य कब हुआ, और जब हम व्हेन इस क्वेश्चन वर्ड के साथ क्वेश्चन पुटअप करते हैं तो उसका आंसर भी आता है। इसीलिए इन सभी वर्ड्स को हम Adverb of Time कहेंगे। अब बारी है सेल्फ असेसमेंट की, तो यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं आपके लिए। आपको करना क्या है, आपको आइडेंटिफाई करना है the adverb of frequency and adverb of time in following sentences. पहला सेंटेंस देखते हैं। First one sentence, I am going to clean my house tomorrow. Second one, later Robin Hood stole the king's crown. Third, he always does his homework after school. Fourth, does she play chess often?
Fifth, they sometimes watch TV in the evening. Sixth one, she seldom eats junk food. Seventh and last one, I rarely go for watching movies. तो फ्रेंड्स, ये सारे सेंटेंसेस हैं, इनकी अच्छे से स्टडी कीजिए और जल्दी से अपना जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए कि इसमें से Adverb of Frequency कौन सा है और Adverb of Time. तो दोस्तों, आप सभी के आंसर्स का मुझे इंतज़ार रहेगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। अब यहीं पर इस वीडियो को वाइंड अप करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, subscribe my channel, take care, bye bye.